इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Legalization Sir में। सो फ्रेंड्स, इसके पहले हमने Pleading और drafting पर MCQ पार्ट वन देखा था, ठीक है। यदि आप नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन में बात करेंगे Pleading और drafting के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs के पार्ट टू के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं इसका question number first. Question number first क्या कहता है, न्यायालय अभिवचनों में संशोधन की अनुमति नहीं देगा। कब नहीं देगा? जबकि प्रस्तावित संशोधन क्या है, अनावश्यक हो, या प्रस्तावित संशोधन का आवेदन अत्यधिक देरी से दिया गया हो, या फिर मामले की प्रकृति को बदल दे, ऐसा कुछ संशोधन है, ठीक है ना। ऐसा कोई संशोधन करना चाहता है जो मामले की प्रकृति को ही बदल दे, तो यहाँ पे क्या करेगा न्यायालय जो है अभिवचनों में संशोधन की अनुमति नहीं देगा, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर होगा आपका डी नंबर का, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पे सही होगा। उसके बाद देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या है कि जो वाद हेतु में संयोजन के संबंध में जो वाद हेतु है, ठीक है ना, जिस तो उसके संबंध में सीपीसी में प्रावधान कहाँ पर दिया गया है, आदेश दो के नियम दो में, आदेश दो के नियम तीन में, या फिर आदेश दो के नियम चार में, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर का, यानी कि आदेश दो के नियम दो में क्या बताया गया है, वाद हेतुकों के संयोजन के संबंध में, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है हमारा, वाद की विरचना के संबंध में प्रावधान कहाँ पर दिया गया है। वाद की विरचना का मतलब है कि कोई कोई वाद उसको विरचित किया जाता है, ठीक है ना, कैसे विरचित किया जाएगा उसको प्रोसीजर बताया गया कहाँ पे, आदेश दो में, आदेश चार में, आदेश छः में, या फिर आदेश बारह में। यहाँ पे चारों ऑप्शन में सही आंसर क्या होगा, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर का, यानी कि जो आदेश दो है, ऑर्डर टू है, वहाँ पे वाद की विरचना के संबंध में प्रावधान किया गया है सीपीसी के। उसके बाद है फोर्थ क्वेश्चन, बाद में आवश्यक पक्षकार ना जोड़ने का क्या प्रभाव होता है। यानी कि जैसे ए नाम का कोड है, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ कि किसी केस के बारे में कई पक्षकार हैं, ए बी नाम का है, सी नाम का है, डी नाम का है, ठीक है। अब बी सी को तो यहाँ पे जोड़ दिया गया, लेकिन जो आवश्यक पक्षकार कौन था, डी है, उसको क्या किया गया, उस केस में जोड़ा नहीं गया, तो वहाँ पर इसका क्या प्रभाव होगा, वाद विफल हो जाएगा, डिक्री शून्य होगी, या डिक्री जो पारित कर दिया जाती है वो प्रभावी होगी, या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर होगा आपका ए नंबर, यानी कि यदि आवश्यक पक्षकार को नहीं जोड़ा जाता है किसी वाद में तो वाद क्या हो जाएगा, विफल हो जाएगा।
उसके बाद है फिफ्थ क्वेश्चन, वाद पत्र के आवश्यक तत्व निम्न से कौन सा है? यानी कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा तत्व है, ठीक है, वाद पत्र का शीर्षक, वाद पत्र का काय अर्थात जो वाद पत्र का बॉडी है वो, या फिर दावा किया है कोई अंतोष है वो, या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा आपका डी नंबर का, यानी कि जो वाद पत्र के आवश्यक तत्व हैं वो यहाँ पे तीनों हैं। उसके बाद है सिक्स क्वेश्चन हमारा। सिक्स क्वेश्चन क्या कहता है? वाद पत्र के सारभूत भाग में निम्न से किसका उल्लेख नहीं रहता है? यानी कि यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से कौन सा वाद पत्र के सारभूत भाग में शामिल नहीं किया जाता है, उसका उल्लेख नहीं होता है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन देखते हैं, वे तथ्य जिससे वाद हेतु गठित हुआ है, या कोई रिलीफ मांगा है, मांगा गया है, कोई अंतोष मांगा गया है उसका उल्लेख नहीं रहता, या फिर परिसीमा में छूट का दावा नहीं रहता, या फिर उपरोक्त सभी के दावा उसे उल्लेख नहीं रहता है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर होगा आपका सी नंबर का, जो परिसीमा में छूट का दावा है वो क्या नहीं रहता है, वाद पत्र के सारभूत भाग में शामिल नहीं रहता है, उसका उल्लेख नहीं होता है। तो ये आपका सही आंसर इसमें कौन सा है, सी नंबर का। उसका नंबर बाद हम देखते हैं सेवन्थ क्वेश्चन, लिखित कथन का औपचारिक भाग संबंधित है, यानी कि जो लिखित कथन है उसका औपचारिक भाग किससे संबंधित है? शीर्षक से, हस्ताक्षर एवं सत्यापन से, ए और बी दोनों से, या तथ्यों के अभिवचन से। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वह होगा आपका सी नंबर, यानी कि जो ए और बी दोनों हैं वो किससे संबंधित है? और लिखित कथन के औपचारिक भाग से, कौन कौन? शीर्षक और हस्ताक्षर एवं सत्यापन से। उसके बाद है एट्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है, प्रतिदावा कब दाखिल किया जा सकता है। अब यहाँ पे प्रतिदावा क्या होता है, अब मान लीजिए ए नाम का कोर्ट है, ठीक है ना, अब यहाँ पे जो बी नाम का व्यक्ति है यहाँ पे वाद पत्र दाखिल करता है सी के अगेंस्ट कि इसने क्या किया है कि मेरी प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया है। अब यहाँ पे क्या किया जाएगा, ए नाम का जो कोर्ट है इसको टाइम देगा कि वह प्रतिदावा दाखिल करे कि उसने इसके जो लैंड है, ठीक है ना, कोई लैंड है उसमें कब्जा किया है कि इसका कब्जा है या फिर इसने ज़बरदस्ती कब्जा किया है, क्या कैसा है, ये क्या करेगा, अपने बचाव में प्रतिदावा प्रस्तुत करता है कोर्ट में, तो ये कहलाता है आपका प्रतिदावा। तो यहाँ पे इस देख लेते हैं, लिखित कथन दाखिल करने के पूर्व प्रतिदावा दाखिल किया जाता है, या फिर लिखित कथन दाखिल करने के पश्चात, या फिर साक्ष्य के अभिलेखन के प्रारंभ होने के पूर्व, या उपरोक्त सभी सही है, ये यानी कि कभी भी प्रतिदावा दाखिल किया जा सकता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा आपका डी नंबर का, यानी कि कभी भी दाखिल किया जा सकता है, अर्थात दाख-, लिखित कथन दाखिल करने के पूर्व भी, या फिर लिखित कथन दाखिल करने के पश्चात, या साक्ष्य के अभिलेखन के प्रारंभ होने के पूर्व भी क्या कर किया जा सकता है, प्रतिदावा दाखिल किया जा सकता है। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा, डी नंबर।
उसके बाद है अपील के आधार किस भाग में लिखे जाते हैं, अर्थात जो अपील है उसका आधार किस भाग में लिखा जाता है, सारभूत भाग में या औपचारिक भाग में या ए और बी दोनों में या फिर किसी में नहीं लिखा जाता। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे आपको जो सही आंसर है वो होगा आपका ए नंबर का, यानी कि जो अपील के आधार है वो कहाँ लिखे जाते हैं, सारभूत भाग में लिखे जाते हैं। उसके बाद है टेंथ क्वेश्चन हमारा, अभिवचनों में संशोधन के लिए आवेदन किस आदेश और नियम के तहत दिया जाता है? आदेश छः नियम पंद्रह के तहत, आदेश छः नियम सोलह, आदेश छः नियम सत्रह के तहत, आदेश छः नियम अट्ठारह के तहत। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा आपका ए नंबर का, यानी कि जो ऑर्डर सिक्स का रूल फिफ्टीन है वो क्या बात करता है कि अभिवचनों के संशोधन के लिए क्या किया जा सकता है, आवेदन दिया जा सकता है। आदेश और नियम कौन सा है सही है इसमें, ऑर्डर सिक्स का रूल फिफ्टीन। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। So thank you so much for watching Legalization Sir.